Hello friends, कैसे हैं आप? आज की इस वीडियो में मैं आपको इस whiteboard के बारे में बताऊंगा इस whiteboard के dimension है, 3 feet and 2 feet, 3 by 2 feet का ये whiteboard है और ये dual board है, इसके back side में ये green board है So, इस green board पे आप chalk से लिख सकते हैं, जैसे schools में पहले बढ़ाते थे तो इस side chalk से लिख सकते हैं, और ये जो whiteboard है इस पर आप marker से लिख सकते हैं मैं इस whiteboard के साथ 4 marker लाया हूँ, अलग-अलग color के black, green, red और ये blue और इसके साथ एक duster और एक black ink का pot लाया हूँ ये सब मुझे 700 में पड़े और ये मैंने एक stationary की दुकान से करेदा है तो Amazon से भी आपको लग-बग इस size का board इतने में ही पड़ेगा और इसकी एक खास बात ये है कि इस board के corners हैं, वो curved है कोई-कोई board के होते हैं कि sharp corner होते हैं, तो कभी-कभी चोटर लग सकती हैं लेकिन इस board के corners हैं, वो plastic covering हैं इनकी तो मैं यही suggest करूँगा कि जब भी आप board करें दें तो उसकी corners देख लें एक बार और यह जो board है, यह means कोई-भी topic हो, तो sufficient है, कोई-भी topic पढ़ाने के लिए sufficient है, इतना dimension ठीक है और अगर यह video आपको पसंद आया हो तो इसको like कीजिए, share कीजिए, और कोई suggestion हो तो जरूर comment box में कीजिए, thank you